नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड। तो आज हम सीखेंगे sannata raita बनाना। ये बिहार और यूपी का बहुत फेमस raita है और ये हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपने वीडियो को अब तक like नहीं किया है, like कर दे। चैनल पे नए हैं तो subscribe भी कर दे और बेल आइकन दबाना ना भूलें। sannata raita बनाने के लिए हमें यहाँ पे सबसे पहले एक बाउल के अंदर दही निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल दही लिया है और दूसरे बाउल में हम नॉर्मल पानी निकाल लेंगे। दोनों का प्रोपोर्शन हमारा बराबर होना चाहिए। उसके बाद हमें यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लेना है। बाउल के अंदर हम दही को निकाल लेंगे। बाउल में दही निकालने के बाद अब हम यहाँ पे हैंड ब्लेंडर लेंगे और हैंड ब्लेंडर से हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे। यहाँ पे हमें तब तक इसको फेंटना है जब तक यहाँ पे हमारे दही के अंदर कोई लम्स ना रहे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारा जो दही है वो बहुत अच्छे से क्रीमी हो चुका है। यहाँ पे देखिए मैं क्लोजअप से आपको दिखा रही हूँ। यहाँ देखिए हमारा जो दही है वो कितना क्रीमी बना है। यहाँ पे हमें हैंड ब्लेंडर से ही दही को फेंटना है, आप ग्राइंडर का यहाँ पे इस्तेमाल ना करें। उसके बाद हम दही के अंदर डालेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसके अंदर काला नमक भी डालेंगे और थोड़ा सा हम इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। सभी मसाले डाल देने के बाद हम दही को दोबारा से अच्छे से फेंट लेंगे जब तक दही और मसाले हमारे अच्छे से मिक्स नहीं हो जाते। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे दही मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। हम इसके अंदर डालेंगे पानी, जो एक बाउल करीब हमने पानी निकाला था। उसके बाद दही और पानी को दोबारा से अच्छे से फेंट लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे दिया लेंगे। दिया को हम गैस के ऊपर रख देंगे और गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे। आप दिया की जगह कोई भी मिट्टी का बर्तन ले सकते हैं। उसके बाद हम दिए के अंदर चार टेबल स्पून सरसों तेल डालेंगे। सरसों तेल डाल देने के बाद हम सरसों तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही सरसों तेल गर्म हो जाए तब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा जीरा और जीरा को अच्छे से पका लेंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारा जीरा जो है वो अच्छे से पक चुका है। तब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा हींग और हींग को भी हम यहाँ पे पका लेंगे। जैसे ही जीरा और हींग हमारा अच्छे से पक जाएगा तब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद हम दिया को उठा करके हम raita के अंदर डिप करेंगे। डिप करने के बाद हम इसी के अंदर दिया को छोड़ देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे raita को प्लेट से ढक देंगे। कम से कम 20 से 25 मिनट तक हम raita को ढक करके रखेंगे। उसके बाद 20 से 25 मिनट के बाद दोबारा से हम यहाँ पे प्लेट को हटाएंगे और यहाँ पे हमारा raita बन करके तैयार हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पे स्पून का इस्तेमाल करके हम दिया को निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने दिया को निकाल लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम दोबारा से हैंड ब्लेंडर लेंगे और दोबारा से हम raita को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक हमारा यहाँ पे जीरा, हींग और raita अच्छे से मिक्स हो जाता है तब तक हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम raita के अंदर Boondi डालेंगे। उसके बाद दोबारा से हम raita को यहाँ पे मिक्स कर लेंगे और लास्ट में हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। यहाँ पे धनिया पत्ता को हम बारीक में कट करके डालेंगे। उसके बाद दोबारा से हम यहाँ पे raita को मिक्स करेंगे और यहाँ पे हमारा sannata raita बन करके तैयार हो चुका है। sannata raita को आप लाल मिर्च पाउडर के साथ गार्निश करें। इस sannata raita को आप ज़रूर बना करके ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरा ये recipe अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तब तक के लिए इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नए नए वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पर बने रहे। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।